APS fasteners के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, हमारे यूट्यूब चैनल के माध्यम से जो है आप बढ़िया क्वालिटी के टूल्स सही दाम में खरीद सकते हैं। यदि आप टूल्स के शौकीन हैं तो आप हमारे चैनल APS Fasteners को Subscribe करें और कोई भी प्रोडक्ट खरीदने से पहले जो है आप प्रोडक्ट की अनबॉक्सिंग, टेक्निकल स्पेसिफिकेशन और प्रैक्टिकल परफॉर्मेंस भी देख सकते हैं। दोस्तों, आज इस वीडियो में जो है मैं आपके लिए JRS DRIVE यानी कि Eastman का 11 केजी का ब्रेकर लेकर के आई। आज इसमें जो है मैं इसकी अनबॉक्सिंग दिखाऊंगी, टेक्निकल स्पेसिफिकेशंस आपको दिखाने वाली हूँ और प्रैक्टिकली टेस्टिंग भी दिखाऊंगी। और बहुत सारे मेरे भाई लोग जो है कंफ्यूज रहते हैं कि कौन सा ब्रेकर किस काम के लिए होता है, तो वो उसके बारे में भी मैं आपको जानकारी दूंगी कि 11 केजी का ब्रेकर आपको किस कंडीशन में खरीदना है, किस तरह के काम के लिए आपको खरीदना है। तो वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है। पूरी जानकारी के लिए जो है आप इसको अंत तक जरूर देखें। बिना ज्यादा टाइम लेते हुए वीडियो को आगे बढ़ाती हूँ। Let us start. दोस्तों, JRS DRIVE यानी कि Eastman का ये 11 केजी का ब्रेकर है जिसे प्लम्बर भाई खरीद सकते हैं अपने तोड़फोड़ के काम के लिए। इसके अलावा जो है आप यदि लेंटर तोड़ने का काम करते हैं, पिलर तोड़ना है, सड़क तोड़ना है, तो उसके लिए जो है ये प्रोडक्ट बहुत ही सूटेबल है। इस प्रोडक्ट के साथ जो है आपको एक सॉलिड बॉक्स मिलेगा। दोस्तों, आप देख सकते हो काफी सॉलिड बॉक्स है जिसके ऊपर JRS DRIVE लिखा हुआ है। बॉश के 11 केजी ब्रेकर का ये बॉक्स है, आप देख, देख सकते हो कितना सॉलिड है। वैसा ही सॉलिड बॉक्स आपको जो है इसमें JRS में भी मिलने वाला है। साथ में इसमें जो है प्राइस का लोगो लगा हुआ है 36,500, लेकिन हम इस प्रोडक्ट को जो है आपको केवल 17,500 में with all over India delivery देंगे। तो चलिए मैं आपको अंदर भी दिखा देती हूँ कि आपको क्या-क्या मिलने वाला है। ज़्यादा टाइम मैं वेस्ट नहीं करूंगी, फटाफट से आपको जो है बॉक्स के अंदर का सामान और इसके टेक्निकल स्पेसिफिकेशंस बता दूंगी। तो दोस्तों, बॉक्स के अंदर जो है आपको मिलता है Warranty कार्ड। प्रोडक्ट के ऊपर 6 महीने का Warranty है, आर्मेचर और फील्ड कॉइल का एक यूजर मैनुअल है, इसको आप स्टडी कर सकते हो। चीजल साथ में मिलेगा। चीजल ये 18 एम एम का है, पॉइंटेड चीजल बोलते हैं क्योंकि तीखी है, और इसको हम बोलते हैं एस डी एस मैक्स बिट। तो आप देखिए इसका जो ये लास्ट बॉटम पार्ट है ये इस तरह के स्लॉटेड होता है, तो इस तरह की बिट को हम बोलते हैं एस डी एस मैक्स बिट। काफी लोग कंफ्यूज रहते हैं, तो इसको जब भी आप दुकान पे लेने जाए तो आप बोलिए कि मुझे जो है एस डी एस मैक्स बिट चाहिए। अठारह चार सौ में आती है, छह सौ में आती है, अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से आप इसको ले सकते हैं। दोस्तों, साथ में मिलता है एक ये ग्रीस ट्यूब। इस ग्रीस ट्यूब को आपने कहाँ यूज करना है, जब आपने ये बिट जो है इसके माउथ में लगाना है तो इस पार्ट पे जो है आपको ग्रीस करना है लगाने से पहले। एक एल की आपको मिला है, एक कार्बन ब्रश सेट आपको एक्स्ट्रा मिलेगा इसके साथ।
JRS DRIVE का ये 11 केजी का ब्रेकर है। दोस्तों इसकी टेक्निकल स्पेसिफिकेशंस आपको सबसे पहले दिखा देती हूँ जो कि इसके ऊपर लेबल पे दी गई हैं। 1500 वॉट का ये ब्रेकर है जिसका मॉडल ERB011 है। नॉर्मल 220 वोल्ट 50 हर्ट्ज फ्रिक्वेंसी पे ये ऑपरेट होगा और इसका जो रेवोल्यूशंस पर मिनट है 900 से 1890 है। दोस्तों वेरिएबल है। वेरिएबल क्यों है? आप देखिए यहाँ पे सिक्स पॉइंट्स दे रखे हैं आपको, सिक्स स्पीड कंट्रोल्स है, वन से सिक्स। आप देखिए इस पे नंबरिंग दे रखा है, सिक्स पॉइंट दे रखे हैं। तो इसका जो स्पीड वेरी करेगा 900 से 1890 के अंदर वेरी करेगा। यहाँ पे आपको इंडिकेटर दे रखा है, कार्बन ब्रश इंडिकेटर होता है। जब आपके कार्बन ब्रश खत्म हो जाए तो आप जो है अपने कार्बन ब्रश चेंज कर सकते हैं। तो चलिए मैं इसका आउटर व्यू आपको एक बार दिखा देती हूँ। ये देखिए काफी दमदार मशीन है और बहुत ही अच्छा बिल्ड क्वालिटी है, आप देख सकते हो। इलेक्ट्रिक कॉर्ड है जो कि आपको तीन metre length with two pin shoe के साथ मिलेगा। ये इसका हैंडल है, रबर ग्रिप दे रखा है। यहाँ पे इसका ऑन ऑफ स्विच है, आप देख सकते हो। इस तरह से यहाँ से ये ऑन ऑफ होगा। दोस्तों टॉप पे जो है ये देखिए यहाँ पे जो है ग्रीस डलता है। मैं ग्रीस आपको दिखा देती हूँ किस तरह से आपने इसको खोलना है और ग्रीस डालना है इसके अंदर। आपको ये एलकी दिया है, एलकी की मदद से जो आप इसको खोलेंगे। 11 केजी ब्रेकर में कोई भी मोबिल ऑयल नहीं डलता है, इसमें सिर्फ ग्रीसिंग ही होती है। तो ग्रीसिंग कैसे करनी है वो आपको दिखा देते हैं। ये हमने कैप खोला है तो आप देखिए अंदर पूरा ग्रीस से भरा हुआ है। अभी नया मशीन है, पूरा ग्रीसिंग हुआ पड़ा है, आपको ग्रीसिंग नहीं करनी है। जब आपका ग्रीस काला हो जाए और खत्म हो जाए तो आप इसमें जो है ग्रीसिंग कर सकते हो, खुद ही अपने आप कर सकते हो, इसमें कोई मोबिल ऑयल नहीं डलता है। दोस्तों ये आपको ऑक्सिलरी हैंडल मिलता है जो कि 360 डिग्री रोटेट हो जाता है, तो आप अपनी सूटेबिलिटी के हिसाब से इसको जहां जिस पोजीशन पे करना चाहते हैं उस पर करके टाइट कर सकते हैं। साइड पे नॉब दी है जहां से आप उसको लूज और टाइट कर सकते हैं। तो ये ऑलमोस्ट मेरे सारे भाई जानते हैं। तो इस तरह से जो जिस तरह से आपको इसको रखना है, जिस तरफ मूव करना है, वहां उसकी सेटिंग आप कर सकते हो। दोस्तों फ्रंट में जो है इसका जो चक है मैं आपको दिखा देती हूँ। ये जो चक होता है इसको हम एस डी एस मैक्स चक बोलते हैं। इसमें S D S max bit ही लगता है। टॉप पे जो है इसका डस्ट कवर है, बॉटम पे भी जो है चक की प्रोटेक्शन के लिए चक कवर लगाया हुआ है। तो बिट डालना बहुत ही सिंपल है, आपको डाल के दिखा देती हूँ।
ये बिट के स्लॉट मैच करके जो है आपको अंदर की तरफ प्रेस करना है तो बिट आपका चला जाएगा। जब निकालना है तो आपको जो ये कवर है बॉटम की तरफ खींचना है और ऊपर से चीजल बहुत ही आसानी से निकल जाएगी। तो दोस्तों ये बहुत ही सिंपल है। दोस्तों मशीन की बॉडी के ऊपर देखेंगे तो वेंटिलेशन बहुत ही अच्छा दिया हुआ है, इसके टॉप पे दे रखा है, बैक साइड पे दे रखा है और बॉटम पे भी आप देखिए तो वेंटिलेशन आपको मिलेगा ताकि मशीन ज़्यादा हीटअप ना हो यदि आप लंबे समय तक यूज़ करते हैं। बहुत अच्छा फीचर है। तो दोस्तों ये तो इसकी टेक्निकल स्पेसिफिकेशंस थी। तो प्रैक्टिकली इसका डेमो दिखाने से पहले मैं आपको बताना चाहूंगी कि 11 केजी का ब्रेकर जो है किस तरह से हमारे को तोड़ने में सूटेबल रहता है। मेनली हॉरिजेंटल जब हमें ब्रेकिंग करनी है उसके लिए बहुत ही यूजफुल रहता है। अब देखिए मैंने एक ये 16 केजी का भी ब्रेकर लिया है, Eastman का 16 किलो का हैमर है। दोस्तों इसका जो है ना वजन ज़्यादा रहता है। आप देखोगे इसकी बॉडी सारी कास्टिंग की है as compare to 11 KG breaker देखोगे तो इसमें जो है एक बढ़िया क्वालिटी का प्लास्टिक लगा हुआ है। तो इसमें क्या है कि आप इसमें जब आप वर्टिकली, मैं आपको उठा करके दिखाती हूँ, जो बंदा इसको यूज करता है ना वो बहुत ही कंफर्टेबली जो है वर्टिकली ब्रेकिंग कर लेता है। लेकिन यही जब हमें उठा करके कोई पिलर तोड़ना है तो आप देखिए कितनी डिफिकल्टी से जो है बंदा उठाता है और हाइट पे जब तोड़ना है तो बहुत ही मुश्किल हो जाता है उसके लिए जो है इस मशीन के साथ पिलर तोड़ना। तो दोस्तों उस केस में जो है ये 11 केजी का ब्रेकर है, इससे आप वर्टिकल तो आराम से कर ही सकते हो लेकिन हॉरिजेंटल भी बहुत कंफर्टेबली करेंगे आप। तो वर्टिकली तो मैं आपको अभी डेमो दिखाने वाली हूँ, लेकिन आप हॉरिजेंटल देखिए हाइट पे भी तोड़ना है तो कितने कंफर्टेबली जो है बंदा इसको उठा लेता है और ऊपर से हाइट से पिलर उसको तोड़ सकता है। तो ये इसका बेनिफिट आपको मिलता है। तो दोस्तों आपने देखा कि हॉरिजेंटल ब्रेकिंग के लिए जो है ये 11 केजी का जो है बहुत ही कंफर्टेबल रहता है। आप लंबे समय तक जो है इसको चला सकते हो, उठा सकते हो, लेकिन 16 किलो के ब्रेकर से आप हॉरिजेंटल ब्रेकिंग नहीं कर सकते ज्यादा देर, आप थक जाओगे। तो थोड़ी देर आप चला सकते हो बट ज्यादा देर नहीं चला सकते। तो ये मेन डिफरेंस इसमें आ जाता है। तो चलिए अब हम 11 केजी के ब्रेकर को लेके जाएंगे फील्ड। फील्ड पे ले आई हूँ और इसकी स्पीड जो है हम फुल पे रखेंगे। 6 नंबर पे हमने इसकी स्पीड को सेट कर दिया, आप देख सकते हैं। और नीचे ब्लॉक देखिए, बहुत ही हार्ड concrete का ब्लॉक लिया है दोस्तों। जिस तरह से हमारा लेंटर डलता है वही मटेरियल का सॉलिड ये ब्लॉक है। तो इसकी पावर हम इसके ऊपर टेस्ट करेंगे दोस्तों। अब इसकी एक्चुअल परफॉर्मेंस का जो है आपको पता लगेगा कि किस तरह से ये इसको ब्रेक करेगा। तो चलिए देखते हैं, स्टार्ट करते हैं।
तो दोस्तों आप देख सकते हो कितना सॉलिड परफॉर्मेंस है, कितने फास्ट इसने इतने हार्ड ब्लॉक के जो है टुकड़े टुकड़े कर दिए हैं। बहुत शानदार परफॉर्मेंस, बहुत ही दमदार ब्रेक। क्या आपने इसका ये प्रैक्टिकल परफॉर्मेंस देखा, कैसा लगा आपको ये हैमर? अपना जो है फीडबैक कमेंट बॉक्स पे ज़रूर शेयर कीजिएगा। और यदि आपको ये प्रोडक्ट पसंद आया है, आप लोग इसको खरीदना चाहते हैं, तो जैसे कि मैंने वीडियो की स्टार्टिंग में ही बताया था, इसका जो करंट प्राइस है वो सतारह हज़ार पाँच सौ है, लेकिन प्राइस हमेशा सेम नहीं रहते हैं। तो इसके लेटेस्ट प्राइस के लिए जो है नीचे दिए व्हाट्सएप नंबर पे आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं। हम इसकी डिलीवरी आपको ऑल ओवर India दे सकते हैं। So thank you friends, have a nice day, be safe, take care, bye bye.